प्यारे बच्चों, आज हम स्वामी विवेकानंद के जीवन से जुड़ी एक बहुत ही प्रेरणादायक कहानी सुनेंगे। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी को ये बहुत पसंद आएगी। बच्चों, एक बार स्वामी विवेकानंद के भूगोल के शिक्षक श्री वेणुगोपाल जी कक्षा में आए। उनके शिक्षक बहुत ही रौबदार थे और उन्हें बच्चों की की हुई कोई भी गलती स्वीकार नहीं होती थी। जब वेणुगोपाल जी कक्षा में पढ़ा रहे थे तो उन्होंने देखा कि कुछ बच्चे अपनी कॉपी नहीं लाए हैं। उन्होंने सभी बच्चों से अपनी कॉपी जमा कराने के लिए कहा। तभी कॉपियाँ चेक करते करते शिक्षक के हाथ में एक कॉपी आ गई और उस कॉपी को पढ़ते पढ़ते जो उनके शिक्षक थे, उनके चेहरे के रंग बदल रहे थे। ये कॉपी उसी कक्षा के एक विद्यार्थी नरेंद्र नाथ दत्त की थी। जब वो कॉपी पढ़ रहे थे, उसी समय नरेंद्र नाथ बड़े ध्यान से शिक्षक के चेहरे के बदलते हुए हाव भाव को देख रहे थे। अब शिक्षक ने नरेंद्र नाथ को अपने पास बुलाया और पूछा, नरेंद्र नाथ, ये बताओ संयुक्त राज्य अमेरिका की राजधानी कौन सी है? सुनकर के नरेंद्र ने उत्तर दिया, गुरुजी, वाशिंगटन। सुनकर के शिक्षक ने कहा, तुमने पाठ ठीक से याद नहीं किया है। और दोबारा से पूछा, ठीक से बताओ कि संयुक्त राज्य अमेरिका की राजधानी कौन सी है? नरेंद्र नाथ ने अभी वही उत्तर दिया, गुरुजी, वाशिंगटन है। ये बात अब गुरुजी को स्वीकार नहीं थी, क्योंकि नरेंद्रनाथ बार बार गलत बात ही दोहरा रहा था। अब गुरुजी को गुस्सा आया और उन्होंने गुस्से से पूछा, नरेंद्रनाथ, ठीक से याद करके बताओ कि संयुक्त राज्य अमेरिका की राजधानी क्या है? नरेंद्रनाथ ने बहुत ही अडिग एकदम से उत्तर दिया, गुरुजी, राजधानी तो वाशिंगटन ही है। गुरुजी ने कहा, तुम्हें इतना भी नहीं पता कि अमेरिका की राजधानी न्यूयॉर्क है? उसके बाद गुरुजी ने अपनी बैत मंगवाई। गुरुजी ने बहुत ज़ोर ज़ोर से नरेंद्रनाथ के हाथ में बैत मारी। ये देख करके सभी बच्चे कक्षा के सहम गए।
उन्होंने फिर से पूछा, अब बताओ कि क्या है अमेरिका की राजधानी? नरेंद्र नाथ ने उसी स्वर में उत्तर दिया, गुरुजी, राजधानी तो अभी भी वाशिंगटन ही है। अब ये सुनकर के गुरुजी बहुत परेशान हो गए। उन्हें लगने लगा कि कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरा ही उत्तर गलत हो। उन्होंने भूगोल की किताब उठाई और उसको बारीकी से अध्ययन करने लगे। कुछ देर बाद उनका उत्तर उन्हें मिल गया। अब गुरुजी ने नरेंद्र नाथ से कहा, नरेंद्र, तुम सही थे। न्यूयॉर्क अमेरिका की राजधानी नहीं है, वाशिंगटन ही है। और आज तुम्हारी सच के साथ तुम जो मजबूती से खड़े रहे, उसी ने मुझे दोबारा से सोचने पर मजबूर किया और मैंने एक सही उत्तर ढूंढ लिया। तो जीवन में अगर कभी भी आपको लगे कि आप सही हैं, आप सच हैं, तो आप उस सच के साथ मजबूती से खड़े रहें, परेशान ना हो, घबराएं ना और अपने जवाब को बदलें ना, क्योंकि सच को कोई भी ताकत झुका नहीं सकती।